Hello everyone, very welcome. So guys, HNBGU Hemwati Nandan Bahuguna Garhwal university. Guys, यह यूनिवर्सिटी एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि इस यूनिवर्सिटी में PhD admission का नोटिफिकेशन कब आएगा। मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आए कि sir HNBGU Hemwati Nandan Bahuguna Garhwal university में PhD entrance exam का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब आएगा। तो देखिए गाइस, मैं कुछ बातें क्लियर करना चाहता हूँ। हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी में एक साल में दो बार PhD admission का नोटिफिकेशन आता है। अब देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या कुछ आया है। गाइस, जो लास्ट टाइम PhD admission का नोटिफिकेशन आया था वो जनवरी 2022 में आया था। यहाँ पर नोटिफिकेशन में PhD से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। सो गाइस, अब सवाल ये है कि PhD admission का जो नोटिफिकेशन है कब आने की संभावना है। तो देखिए, HNBGU Hemwati Nandan Bahuguna Garhwal university, guys देखिए, जनवरी 2022 में लास्ट टाइम PhD admission का नोटिफिकेशन आया था और फरवरी में एंट्रेंस एग्जाम हुआ था। फरवरी में एंट्रेंस एग्जाम हुआ था और मार्च में रिजल्ट आ गया था और मार्च से ही इंटरव्यू स्टार्ट हो गए थे और यह इंटरव्यू अप्रैल के लास्ट वीक तक चलता रहा। अब देखिए, अप्रैल के लास्ट वीक तक यह इंटरव्यू चलता रहा और मई में रिजल्ट आ गया था और मई से ही एडमिशन स्टार्ट हो गया था। जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ, देखिए उनका एडमिशन मई में हो गया था, PhD में मई में हो गया था, यानी कि PhD से पहले जो प्री PhD होता है, कोर्स वर्क होता है, उसमें उनका एडमिशन हो गया था। अब सवाल यह है कि कब तक आने की संभावना है PhD entrance exam की। PhD entrance exam का जो नोटिफिकेशन है कब तक आने की संभावना है। तो देखिए, अभी मई, जून, जुलाई और अगस्त, यानी कि थ्री मंथ कंप्लीट हो गए हो गए हैं जिनकी प्री PhD चल रही है। अभी ये जो महीना चल रहा है फोर मंथ का महीना चल रहा है, यानी कि उनका चौथा महीना चल रहा है जिनकी प्री PhD चल रही है। गाइस, प्री PhD के फॉर्म तभी आएंगे जब जिनकी प्री PhD चल रही है उनका प्री PhD कंप्लीट हो जाए, यानी कि अक्टूबर, सितंबर, अक्टूबर, यानी कि अक्टूबर के बाद ही PhD entrance exam का official notification आएगा। जो संभावना है, जो चांसेस हैं वो है नवंबर में, नवंबर के लास्ट वीक में संभावना है, क्योंकि इस बीच में जो जिनकी प्री पीएचडी चल रही है उनके एग्जाम भी होंगे, तो नवंबर के लास्ट वीक में पीएचडी का जो नोटिफिकेशन है आने की संभावना है और नवंबर से दिसंबर तक आ जाएंगे। सो गाइस देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। गाइस एक बात और कहना चाहता हूँ, PhD entrance exam देखिए पहले सेंट्रल यूनिवर्सिटी खुद एग्जाम को कंडक्ट करवाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। देखिए पीएचडी का मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन पोस्ट ग्रेजुएशन और मास्टर ग्रेजुएशन का जो एंट्रेंस एग्जाम है, बीएड का जो एंट्रेंस एग्जाम है, जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उनका एंट्रेंस एग्जाम एनटीए कंडक्ट करवा रहा है सीयूईटी के माध्यम से। सो गाइस हो सकता है इस बार PhD entrance exam भी सीयूईटी के माध्यम से कंडक्ट हो सकता है और एनटीए करवा सकता है। सो गाइस अभी श्योर नहीं हूँ, कंफर्म नहीं हूँ, क्योंकि Official notification आया नहीं है, लेकिन नवंबर में आ जाएगा। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और इस इंफॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।